सुपेला बस स्टैंड में खड़ी अधिकांश नई सिटी बसें कबाड़ में तब्दील हो चुकी है। ज्यादातर बसों के या तो पहिए गायब है या फिर कलपुर्जे। इनके रखरखाव को लेकर केवल कागजी खानापूर्ति ही जिम्मेदार विभाग के द्वारा की जा रही है।
कुछ माह पूर्व एक बार फिर से सिटी बसों का संचालन शुरू किया गया है। गिनती की कुछ बसें सड़कों पर दौड़ रही है। विभिन्न क्षेत्रों में संचालन के उद्देश्य से लाई गई ज्यादातर सिटी बसें सुपेला बस स्टैंड में खड़ी कबाड़ में तब्दील हो चुकी है। बसों के पहिए से लेकर अन्य कीमती कलपुर्जे गायब हो चुके हैं। इन्हें कौन, कब और कैसे ले गया, ये अब तक रहस्य बना हुआ है। सिटी बसों के रखरखाव और संचालन को लेकर पूर्व में बड़ी बड़ी बातें अधिकारियों द्वारा कही गई थी, जो धरातल पर कहीं नजर नहीं आई। सभी दावे केवल कागजी साबित हुए। अब एक नई एजेंसी को सिटी बसों के संचालन की जिम्मेदारी सौंपी गई है। एजेंसी के कर्ता धर्ताओं ने सभी सिटी बसों की मरम्मत सहित अन्य कार्यों को कराए जाने की बातें कही थी, जो अब तक पूरी नहीं हो सकी है। कुछ गिनती की ही बसें सड़कों पर नजर आ रही है। इसका संचालन भी जैसे तैसे किया जा रहा है। एजेंसी भी बसों के रखरखाव को लेकर उदासीन बनी हुई है। शुरुआती दौर में बसों का संचालन मापदंडों के अनुरूप किया जाता था। मापदंडों की अनदेखी किए जाने के बाद से सड़कों पर दौड़ रही सिटी बसें धीरे धीरे सुपेला बस स्टैंड में खड़ी होने लगी। इनके संधारण को लेकर उदासीनता बरती जाने लगी। समय के साथ साथ बसों के टायर और कलपुर्जे भी गायब होने लगे। अभी यहाँ खड़ी सभी बसें कबाड़ में बेचने के लायक ही शेष रह गई हैं। बसों से गायब हुए कीमती सामानों को लेकर भी किसी तरह की जांच की बात अब तक सामने नहीं आ सकी है। लोगों को सुविधाजनक आवागमन उपलब्ध कराने के उद्देश्य से शुरू की गई सिटी बस सेवा अब केवल नाम की ही शेष रह गई है। ग्रैंड न्यूज के लिए भिलाई से संजय दुबे की रिपोर्ट।